दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप लोग लाइव प्रूफ देखिए। यहाँ पर olyv एप्लीकेशन की तरफ से मुझे पैंसठ हज़ार रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव्ड हुआ है और दोस्तों इस पैसे को मैं दो मिनट के अंदर अपने बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। सो हेलो दोस्तों, अगर आप लोग भी olyv एप्लीकेशन से पर्सनल लोन लेना चाहते हैं, आपका सिबिल स्कोर कम है या फिर आपका सिबिल स्कोर खराब है, आपने कई एप्लीकेशन पर ट्राई कर लिए हैं, आपका जो लोन अमाउंट है बार बार रिजेक्ट हो जा रहा है, तो दोस्तों आपको एक बार जरूर से olyv एप्लीकेशन पर ट्राई करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कम सिबिल स्कोर पर बड़ा लोन अमाउंट देखने को मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी इनकम प्रूफ नहीं मांगा जाता है, आप अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड की मदद से पर्सनल लोन ले सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको olyv एप्लीकेशन से पर्सनल लोन लेने का A to Z complete process दिखाने वाले हैं, तो आपको वीडियो के लास्ट तक बने रहना है। इससे पहले हमारी इस वीडियो को एक लाइक जरूर से करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इस एप्लीकेशन का लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में दोनों जगह पर आपको मिल जाएगा, तो वहां पे क्लिक करके आपको olyv एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि दोस्तों यहां पर मैंने पहले से डाउनलोड करके रखे हैं, तो सिंपल सा यहां पर ओपन करेंगे। इसके बाद यहां पे आपके सामने देख सकते हैं नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा, मेड इन भारत आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले साइन अप करना होगा, तो अगर आप लोग फर्स्ट टाइम यहाँ पे साइन अप कर रहे हैं तो न्यू यूजर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आपने पहले से अकाउंट बना के रखे हैं तो ऑलरेडी वाले यूज़र को सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे साइन अप करने वाला हूँ तो न्यू यूज़र के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर साइन अप करने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं साइन अप विथ गूगल का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन पर जितनी भी जीमेल आईडी होगी यहाँ पे ओपन हो जाएगी, तो आपको यहाँ पर एक जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पर जीमेल आईडी को सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से परमिशंस आ जाएगी, तो यहाँ पे नीचे आपको एक्सेप्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर डालने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद गेट ओ टी पी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर ओ टी पी ऑटोमेटिक ले लेता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नया पेज ओपन हो जाएगा, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना प्रोफाइल डिटेल्स डालना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पर फुल नेम डालना है, जो आपका पैन कार्ड में नाम है उसी नाम को यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट स्टेटस आ जाएगा, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोग सैलरीड है या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड है या फिर स्टूडेंट है, जो भी है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप लोग सैलरीड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो नीचे यहाँ पर देख सकते हैं मंथली इनकम डालने के लिए आ जाएगा, तो आपका जो भी महीने का इनकम है तो यहाँ पे आपको डालना होगा।
उसके बाद सिंपल सा नीचे यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यू का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे।
जैसे
जैसे दोस्तों यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं Referral code का भी ऑप्शन आ जाता है। अगर आपके पास Referral code है तो डाल सकते हैं, या फिर दोस्तों हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Referral code मिल जाएगा तो उसको यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं verify your PAN card number, तो यहाँ पे आपका जो भी पैन कार्ड नंबर है उसको यहाँ पे डालेंगे और सिंपल सा यहाँ पे नीचे वेरीफाई वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक, जैसे यहाँ पर वेरीफाई वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसीड करना है।
करना है।
यहाँ पे देख सकते हैं न्यू पिन बनाने के लिए आ जाएगा, तो चार अंकों का अपने मनपसंद का पिन बना लेना है। आप लोग देख सकते हैं मेरा जो olyv application है यहाँ पर ओपन हो चुका है। दोस्तों इस एप्लीकेशन से आप लोग पाँच लाख रुपए तक का पर्सनल लोन ले सकते हैं। यहाँ पर लोन लेने के लिए देख सकते हैं चेक लोन ऑफर्स का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपसे परमिशंस मांगी जाएगी, तो आपको यहाँ पर सभी परमिशंस को आपको अलाउ कर लेना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वर्क डिटेल्स डालने के लिए आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों मैंने सैलरी को सेलेक्ट किया था तो यहाँ पे देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स आ जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो भी कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड है, जो भी है, तो यहाँ से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं वर्क प्लेस नेम आ जाएगा, तो यहाँ पे आपका जो भी कंपनी का नाम है उसको यहाँ पे आपको डालना होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर देखेंगे मोड ऑफ सैलरी, यानी कि दोस्तों आपका जो सैलरी है बैंक में ट्रांसफ़र होता है या फिर चेक द्वारा मिलता है या फिर कैश मिलता है। यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, तो आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों सिंपल सा नीचे यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो यहाँ पर लोन ऑफर है यहाँ पे चेक किया जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरा जो लोन ऑफर अनलॉकेड हुआ है दो हज़ार रुपये से लेकर पैंसठ हज़ार रुपये तक का यहाँ से मैं पर्सनल लोन ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों पर्सनल लोन लेने के लिए अप्लाई now का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो सिंपल सा आपको अप्लाई now वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर अप्लाई now वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको जितना भी लोन अमाउंट लेना है तो सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको आप लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं दो हज़ार रुपये से लेकर पैंसठ हज़ार रुपये तक का लोन अमाउंट ले सकता हूँ। अगर दोस्तों यहाँ पर मैं पैंसठ हज़ार रुपये का लोन अमाउंट सेलेक्ट करते हैं तो देख सकते हैं नौ महीने का यहाँ पे मुझे जो है तो ई एम आई मिल जाता है और इसका जो हर महीने ई एम आई रहेगा आठ हज़ार एक सौ इक्यावन रुपये रहेगा, आप लोग देख सकते हैं। और इसका जो प्रोसेसिंग फ़ीस है एक हज़ार नौ सौ पचास रुपये है और यहाँ पे आपको जी एस टी भी देना होगा तो तीन सौ इक्यावन रुपये इसका जी एस टी होगा। और यहाँ पे दोस्तों आपका इसका जो इंटरेस्ट रेट है सारा कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। जैसे कि इसका जो इंटरेस्ट रेट है टू पॉइंट फोर नाइन से लेकर यहाँ पे three nine point one percent तक आपको लग सकता है। यहाँ पर दोस्तों इसका जो इंटरेस्ट रेट है काफ़ी ज़्यादा आपसे लिया जाता है, तो अगर आप लोग इमरजेंसी में लोन लेना चाहते हैं तो यहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप लोग पर्सनल लोन लेना चाहते हैं तो नीचे साइड यहाँ पर देखेंगे अप्लाई लोन का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है।
जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे आपका अकाउंट नंबर मांगा जाएगा, तो आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है। उसी अकाउंट नंबर में आपका जो लोन अमाउंट रहेगा आएगा और दोस्तों उसी बैंक खाते से आपका जो ई एम आई रहेगा हर महीने कटता रहेगा। इसके बाद दोस्तों आपको अपना ऑटो डेबिट सेटअप करना होगा, तो आप नेट बैंकिंग के माध्यम से या फिर डेबिट कार्ड से अपने ऑटो डेबिट को सेटअप करेंगे। उसके बाद आप अपना ई साइन एग्रीमेंट करेंगे। उसके बाद आपका जो लोन अमाउंट है आपने जो बैंक खाता डाला है उसी में आ जाएगा। यहाँ पर ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दस से बीस मिनट के अंदर आपका जो लोन अमाउंट है आपके बैंक खाते में क्रेडिट हो जाएंगे। तो यहाँ पर मुझे जो है तो लोन अमाउंट की ज़रूरत नहीं है, इसलिए यहाँ पर मैं आगे का प्रोसेस आपको नहीं दिखा रहा हूँ। अगर आपको पैसे की ज़रूरत है तो आप आगे का प्रोसेस कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आपका जो लोन अमाउंट है दस से बीस मिनट के अंदर आपके बैंक खाते में क्रेडिट हो जाएगा। दोस्तों आप लोग भी इसी प्रकार से olyv एप्लीकेशन से बड़ी आसानी के साथ पर्सनल लोन ले सकते हैं। I hope कि यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।